हाय एवरीवन, कैसे आप लोग? उम्मीद है बहुत ही बढ़िया होंगे। मैं गीता वर्मा, Geetakinnu lifestyle में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही अच्छा पैक जिसमें है दो स्टेप और इसे हम बनाने वाले हैं आलू से। आलू आलू आप जानते हैं Pigmentation को दूर करता है, दाग धब्बों को दूर करता है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इसका। तो ये जो पैक है वो आपके Pigmentation को दूर करेगा, साथ ही आपके दाग धब्बे हैं, किसी भी वजह से कालापन है उसको दूर करेगा और साथ ही बहुत अच्छा ग्लो भी लेकर आएगा। तो दो स्टेप है इसके अंदर, एक स्क्रब होगा, साथ ही एक पैक है जिसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है, इंस्टेंट ग्लो देता है। अगर आपको कहीं जाना है तो भी आप इस पैक को लगा सकते हैं, इसे यूज़ कर सकते हैं। तो, तो वीडियो को ज़्यादा ना खींचते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक छोटा सा आलू ले लिया है क्योंकि इतना बहुत है हमें फेस पे लगाने के लिए। और इस पैक को आपको बार बार बनाना है, ऐसा नहीं है कि आप इसे रख के यूज़ कर सकते हैं, तो उतना ही बनाइएगा जितना आपको यूज़ करना है, क्योंकि जो आलू होता है ना वो धीरे धीरे काला पड़ जाता है, उसमें से स्मेल भी आने लगती है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आलू छील लूँगी और आलू Pigmentation के लिए, दाग धब्बों के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने आलू को छील लिया है और इसे मैंने धो लिया था और धोने के बाद इसे मैं कद्दूकस कर रही हूँ क्योंकि हमें इसका जूस निकालना है और हमें आलू का जो ग्रेटेड पार्ट है वो हमें नहीं फेंकना है, वो भी यूज़ करना है। तो पूरा आलू ही इसमें यूज़ होने वाला है क्योंकि आलू इतना अच्छा काम करता है ना कि इसका कुछ फेंकने का मेरा तो मन ही नहीं करता है। हर चीज़ यूज़ कर लो, चाहे वो जूस हो चाहे वो इसका पल्प हो। तो यहाँ पे मैं इसे इस तरीके से बारीक बारीक कद्दूकस कर रही हूँ और उसके बाद मैं इसका जूस निकालूंगी। तो आपको दिखाती हूँ किस तरीके से जूस निकालना है। आप चाहे तो हाथ से ही निचोड़ के निकाल लीजिए, नहीं तो आप किसी छन्नी से भी निकाल सकते हैं। तो मैं इस तरीके से छन्नी से इसका जूस निकाल लूँगी और इसका जूस बहुत अच्छा काम करता है क्योंकि इसके अंदर तो बहुत सारा स्टार्च, तो आपके एंटी एजिंग में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, आपकी स्किन को टाइट भी करता है, साथ ही आपका कालापन, दाग धब्बे, Pigmentation को भी दूर करता है। तो इस तरीके से ये जितना भी आलू है इसे मैं छान लूँगी, इसका सारा जूस निकाल लेंगे। इस तरीके से दबा दबा के ना जूस निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने छोटा ही आलू लिया था क्योंकि मैं बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना चाहती।
और आप भी वेस्ट ना करें क्योंकि आ, मुझे वेस्ट करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो इस तरीके से ये पूरा मैंने अच्छे से छान लिया है और एक तरफ़ जूस हमारा हो गया और एक तरफ़ ये वाला पार्ट हो गया जो ग्रेटेड पार्ट है। तो दोनों को ही हम यूज़ करेंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ कैसे यूज़ करना है। तो, तो सबसे पहले मैं ये जो हमारा पल्प है इससे मैं बनाने वाली स्क्रब। तो इसके अंदर मैं ऐड करूँगी चावल का आटा। चावल का आटा भी स्क्रब के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। साथ ही एंटी एजिंग है, एंटी Wrinkles है और इसमें थोड़ा सा मैं गुलाब जल ऐड कर दूँगी। आप इसमें दूध भी ऐड कर सकते हैं, अगर दूध ऐड करना चाहें तो वो भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा हनी मिला सकते हैं, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है तो आप थोड़ा सा हनी इसमें डाल लीजिएगा, आपकी स्किन बहुत सॉफ्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से ये हमारा बहुत ही अच्छा स्क्रब तैयार हो गया। देखिए घर का बना हुआ स्क्रब और जो कि बहुत अच्छा काम करता है, आपकी स्किन को नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा, साथ ही आपकी Pigmentation दाग धब्बों को दूर करने वाला है। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आता है इसका। तो बहुत ही सूखा नहीं रखना, ज़्यादा ज़्यादा सूखा रखेंगे ना तो आपको लगेगा स्किन मेरी छिल गई। तो इस तरीके से थोड़ा सा हल्का सा गीला ही रखें ताकि अच्छे से आप इसे स्क्रब कर पाएँ और आप इसे दो से तीन मिनट तक स्क्रब करेंगे और आपको काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिलने वाला है। अब जूस की बारी आती है, इसमें काफ़ी सारा स्टार्च होता है। तो इसके अंदर अब मैं ऐड करूँगी ऑरेंज पील पाउडर, संतरे के छिलके का पाउडर, ये मार्केट वाला है, आप घर का भी बना सकते हैं। तो ये एक चम्मच मैंने इसमें ऐड कर दिया क्योंकि इसमें होता है विटामिन सी और विटामिन सी रंग निखारने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, साथ ही Pigmentation दाग धब्बों को भी कम करता है। तो इस तरीके से मैंने इसे मिला लिया है और साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी नींबू का जूस। नींबू का रस मैं इसमें ऐड करूँगी, इसमें भी भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, साथ ही ये रंग निखारने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, टैनिंग को रिमूव करता है, दाग धब्बों को रिमूव करता है। तो ये बहुत ही अच्छा पैक तैयार हो गया। देखा आपने, ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं। अगर ऑरेंज पील पाउडर भी नहीं है तो संतरे को, संतरे आजकल बहुत ज़्यादा मार्केट में मिल रहे हैं, तो आप इसके जो छिलके हैं वो उसको सुखा के उसका पाउडर तैयार कर सकते हैं। और नहीं भी पाउडर है तो संतरे के छिलके को पीस के भी ऐड कर सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से ही मैं इसका एक पेस्ट बना लूँगी, मीडियम कंसिस्टेंसी का, बहुत गाढ़ा भी नहीं बनाएंगे और बहुत पतला भी नहीं होगा, ऐसा हो कि आप इसे आसानी से अप्लाई कर पाएँ। तो ये हमारा बहुत ही अच्छा पैक तैयार हो गया। अब इसे मैं आपको यूज़ करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपने फेस को वॉश कर रखा है, कुछ भी नहीं लगा रखा, कोई मेकअप नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने स्क्रब लिया है दोनों हाथों में और हल्के हल्के हाथों से मैं अपने फेस पे स्क्रब करूँगी। स्क्रब करने से जो आपके ऊपर की डेड स्किन होती है, डेड स्किन सेल्स होते हैं, वो निकल जाते हैं और वहाँ पे नई स्किन आनी शुरू हो जाती है। आपको दिखेगा नहीं, वो इतना मतलब बारीक होता है कि आप ऐसे नहीं देख सकते। और जो ऊपर की ख़राब वाली स्किन होती है ना, वो धीरे धीरे निकलनी शुरू हो जाती है और अंदर से नई स्किन वहाँ पे आनी शुरू हो जाती है। और यहाँ पे जो ब्लैक हेड्स वगैरह हैं वो भी निकल जाते हैं, क्योंकि इसे आपको नोज़ पे, जहाँ पे आपके ब्लैक हेड्स है वहाँ पे ज़्यादा स्क्रब करना है।
तो इससे आपके ब्लैक हेड्स भी निकल जाएँगे। अगर ऑयली स्किन है तो ऑयल भी निकल जाता है और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देता है। और इसे दो से तीन मिनट तक आपको हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से स्क्रब करना है। वीडियो की स्पीड तेज़ है, आपको लग रहा होगा कि बहुत तेज़ कर रही हूँ मैं, ऐसा नहीं है। मैंने बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से किया था। वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए मैं स्पीड बढ़ा देती हूँ। तो यहाँ पे मैं थोड़ी अपने नेक पे भी कर रही हूँ, क्योंकि गर्दन क्या होता है ना, अक्सर सभी की काली हो जाती है, कितना भी उस पर ध्यान दो यानी क्यों गर्दन काली हो जाती है चेहरे के हिसाब से। तो जब भी मैं कोई पैक लगाती हूँ या स्क्रब करती हूँ तो अपने गर्दन पे ज़रूर करती हूँ, ताकि गर्दन भी हमारे साथ के साथ साफ़ हो जाए। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट स्क्रब करने के बाद मैं फ़ेस आपको धो के दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है और आप देख सकते हैं काफ़ी क्लियर नज़र आ रहा है, क्योंकि एक तो इससे मुझे काफ़ी फ़ायदे हैं। ब्लैक हेड्स कभी नहीं होते, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स कभी नहीं होते हैं। साथ ही चेहरा हमेशा मतलब इसमें इतना अच्छा ग्लो बना रहता है और टैनिंग वगैरह नहीं होती है, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। अब ये जो पैक है इसे मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे मैं इसे ब्रश से कर रही हूँ, आप हाथ से भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इस तरीके से ऊपर की तरफ स्ट्रोक्स लेते हुए इस पैक को पूरे फेस पे और नेक पे लगा लें। तो यहाँ पे मैंने पैक को सूखने दिया था, काफ़ी अच्छे से पैक सूख चुका है। और ध्यान रहे पैक जब लगा हो तो आपको बिल्कुल बोलना नहीं है, नहीं तो आपके झुर्रियाँ पड़ जाएँगी। अब मैं इसे धोकर आती हूँ। धोना कैसे है, स्क्रब करते हुए धोना है ताकि आपके जितना भी टैनिंग कालापन है वो भी निकल जाए। और ये देखिए कितना क्लियर नज़र आ रहा है मेरा फेस, और मुझे बहुत ही हल्का फेस लग रहा है, ऐसा लग रहा है यहाँ से कुछ साफ़ हुआ है, कुछ हटा है। तो बहुत ही अच्छा स्मूथ सा फेस हो गया है और काफ़ी क्लीन नज़र आ रहा है, काफ़ी शाइन भी नज़र आ रही है। चेहरा ये देखिए कितना साफ़ नज़र आ रहा है। तो लिख के बताइएगा, यूज़ करिएगा इसको कि कैसा लगा ये पैक।
तो कैसा लगा आज का ये वीडियो था ना इंटरेस्टिंग। तो इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं लाती रहती हूँ बहुत सारी, चाहे मेकअप वीडियो हो, चाहे हॉल वीडियो हो, चाहे स्किन केयर हो, हेयर केयर हो, बहुत कुछ आता है मेरे चैनल पे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही एक नोटिफिकेशन बेल होगी, उसे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आप जैसे ही मेरी वीडियो आए सबसे पहले उसे देख पाएँ और ऐसा ना हो कि आप मेरी वीडियो इस तरह की बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आती है वो मिस कर दें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस तरह की और भी अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। साथ ही दूसरों के साथ शेयर करिएगा ताकि उन लोगों का भी थोड़ा फ़ायदा हो जाए। कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि कमेंट नहीं करेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा कि आप किस टॉपिक पे वीडियो बनवाना चाहते हैं या आपकी प्रॉब्लम क्या है, साथ ही आपको मेरा वीडियो कैसा लग रहा है। तो फिर मिलती हूँ इस तरह की और भी नई इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। Till then good bye.